व्यापारी सुरक्षा फोरम जिला बुलंदशहर के नेतृत्व में कप्तान साहब को ज्ञापन दिया गया। जिले के व्यापारियों के साथ हुई लूट व मर्डर करने वाले आरोपियों की गिरफ्तारी करने की मांग की। शिकारपुर में हुई सराफा व्यापारी के साथ मोटरसाइकिल पर आए तीन बदमाशों ने तकरीबन 600 ग्राम सोना, 7-8 किलो चांदी, जिसका मूल्य तकरीबन 35 लाख रुपए की लूट और व्यापारी के सर पर तमंचा मारकर भाग गए। सुरक्षा फोरम के जिला अध्यक्ष राकेश मित्तल जी ने जल्द से जल्द बदमाशों को पकड़ने व पीड़ित को माल बरामद करने की मांग की। 5 सितंबर को मेरे जीजा जी पेंट व्यापारी पंकज बंसल जी के यहाँ आधा किलो सोने, 2-3 लाख रुपए नकदी की लूट व बहत्तर वर्षीय बुजुर्ग माता जी के साथ जान से मारने की नीयत से लाठी डंडे से प्रहार किए जाने, इस घटना में शामिल एक आरोपी अभी भी पुलिस की पकड़ से बाहर है। 22 नवंबर को नरोरा में सराफा व्यापारी रोहतास वर्मा की दुकान पर तीन बदमाशों द्वारा लूट करने के इरादे से आए बदमाशों सराफा व्यापारी की हत्या कर दी। सुरक्षा फोरम के प्रदेश महामंत्री अनिल देशभक्ति जी ने सभी घटनाओं में सम्मिलित आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग की और जल्दी से जल्दी घटना खुलासे के साथ माल की बरामद की कराई जाने की बात कही। ज्ञापन देने वालों में प्रमुख रूप से प्रदेश महामंत्री श्री अनिल देशभक्त जी, जिला अध्यक्ष श्री राकेश मित्तल जी, जिला महामंत्री अनुज अग्रवाल जी, जिला प्रभारी श्री रविंद्र गोयल जी आदि रहे। बुलंदशहर से जावेद खान की रिपोर्ट।